हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं यूट्यूब चैनल आरोही मोटर्स और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा पेट्रोल और डीजल दोनों गाड़ियों में अगर चलते समय पीकप छोड़ देते या पीकप ड्राफ हो जाती है तो एक बहुत बड़ी समय से है तो मैं आज आप चलती गाड़ी में पीकप ड्राफ या पीकप छोड़ना एक बहुत बड़ी समय से है और यह आपकी इलेटानिक गाड़ी और विलेटानिक गाड़ी दोनों में आता है लेकिन यह खास कर आपके इलेटानिक गाड़ीयों में जड़ता रहते हैं इलेटानिक गाड़ी कोई स लिख से रेस होना बंद कर देता है जिसे हम पीक अप डॉप या फीक अप छो्ड़ना कहते हैं तो इस से ठीक करने की लिए हम्हें सबसे पहले क्या करना चाहिए जो एक्सिलेटर पैडल है जो इस जिसे हम डेस भी कहते हैं उस्से आप निकाल कर उसमें तिन बोटल अगे रहते हैं दस नमबर के कई गाड़ियों में आपका पांच नमबर इनुल की भी लगा रहता है तो फ्रेंस हमें उस पेडल को निकाल कर उसे पेट्रोल सची तरह से साप कर लेना चाहिए और इसे यहां जो काराण है पीकप छोड़ना के पीकप छोड़ने की वह समझ से आपकी लिटानी गाड़ी में ज्यादातार इसलिया आता है क्योंकि लिटानी गाड़ी में कभी-कभी जो एक्सिलिटर पेडल उसमें कारबन आ जाने के काराण यहां पीकप छोड़ने की समझ से आता है तो हमें क्या करना है उसे पेट्रोल सची तरह से साप कर लेना चाहिए और उसके बाद कुछ देर दुब में रख देना चाहिए फिर उसके बाद उसे लगा देंगे जो एक्सिलिटर पेडल है उसको फिर उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो जो पीकप छोड़ने की समझ से है वह आपका चला जाएगा यहां तो होगे आ उससे ठीक करने के लिए आपको जो एक्सिलिटर का जो होता है ठोटाल बाउडी उससे आप बाहर निकाल कर उससे भी आपको पेट्रोल से सभी उसके पार्स को साब कर लेना चाहिए और उसके बाद उसको भी धूप में कुछ देर रखने के बाद लगा ले तो आपका जो पेट्रोल गारी है उसमें भी जो पीकप ड्राप की समझता था या पीकप छोड़ेने की वह भी आपका ठीक हो जाएगा